नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका, आज हम लोग बात करने वाले हैं जैसा कि आपको नजर आ रहा है यहाँ पर शुंग वंच, जी हाँ, शुंग वंच के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं, इससे पहले हम लोगोंने मौरे वंच के बारे में बढ़ा था, मौरे वं तो ध्यान रखेगा कि इसकी स्थापना हुई थी शुंगवंच की 185 इसाप पूर्व में पुष्यमित्र सुंगने की जैसा मैंने आपको पताया कि यह मंत्री था और इसने क्या कर दिया इसने उसकी हत्या कर दी किसकी व्रहदत की और इसकी हत्या करने के बाद में यहां पर इसने एक नए वंच की नीव रख दी जो किस नाम से जो इस शुंग वंच के नाम से जानी जाती है ठीक है दोस्तों आगी चलते हैं मौरे वंच का राजा व्रहदत का प्रधान सहनापती था उसे मारकर सियासन पर इसने अधिकार कर लिया उसने 151 इसा पूर्वता का राज किया और उसने का युद्धो में विजय प्राप की और अपने राजिकाल में दो बार अश्वमेद यग्य भी करवाये था कितनी बार दो बार अश्वमेद यग्य करवाये और सुफरसिद संस्कृत व्याकरण का ज्याता होता है अर्थात संस्कृत व्याकरण का ज्याता प पतंजली अशुमेद यग्जी में उसका पुरोहित था, तो पतंजली जो है ना, वो किसके शाशनकाल से संबंदित है, तो नाम ध्यान रखी जेगा, वो शुंगवंच के शाशक, पुष्चमित्र शुंग के शाशनकाल से संबंदित है, पुष्चमित्र के बाद शुंगव क counting कि यहां पर यह जो डेव भूती था इस यहां से एक ब्रशा ऑगे चलते हैं आगे नयवंच की बात करता है जिसका नाम है साथवाहन वंच आंद्र गोदावरी और कृष्णा नदियों की घाटी में सिमुक नाम के एक वक्ति ने लगबग 60 इसापूर्व में साथ वहान वंच की नीव रखी अब देखो दोश्तों कहां की बात हो रही है आंद्र क्षेत्र की यनि गोदावरी और कृष्णा वाला जो क्षेत्र है वहां की बात हो रही है तो अब क्या हुआ क्रिश्णा नदियों की घाटी में सिमुक नाम की व्यक्ति ने किसने सिमुक नाम का व्यक्ति था न उसने ठीक है दोस्तों, सीमुक, सीमुक ने साथ वहन वंच की स्थापना करी थी, ठीक है, आगे चलते हैं, अब क्या हुआ, कि सीमुक का राजेकाल सैंतिस इसा पूरू तक माना जाता है, उसके उपरांत शातकरनी प्रथम ने साथ वहन वंच की शक्ति और सत्ता का, विस्तार किया शातकरनी प्रथम ने अश्व में यह भी करवाया और समपूर्ण दक्षन भारत पर अपनी सारभूम सत्ता इस्तापित की, उसकी राजधानी गोदावरी नदी के तट पर इस्थित प्रतिष्थान, जो वर्तमान में आधुनिक पेठक नाम की नगरी थी, उसको इसने क्या बनाया था, राजधानी बनाया था, तो दोस्तों उसके बाद शिमुक के बाद में जो शातकरनी था, उसने शाषन मेवस्ता संभाली और उसके बाद में इसने क्या कर दिया, जो वर्तमान में पेठन नाम की जगह है, उसको अपनी क्या बनाया, राजधानी, जो उस समय में प्रतिष्ठान की नाम से जाना जादा था शातकरनी प्रतम की मुलत्तियों के बाद शकों के आखरवण के फलसुरूप सातवहानों की शकती में हास होने लगा तो अब जो शक थे शक्वंची उन्होंने क्या कर दिया इन पर आकरवण कर दिया जिसकी वज़े से इनकी शक्ति क्या होनी लगी? कमजोर होनी लगी. महाराष्ट में शक्वंच का शाषन आरंब हुआ जो पस्चिमिक शत्रफ वंच कहा जाता है. अब जो शक्वंच है उसका शाषन व्यवस्ता यहाँ पर शुरू हो जाती है उसको शत्रफ वंच के नाम से जाना गया है. यह बात आप धान रख लिजिगा. सात्वाहन वंच के टेईसवे शाषक गौत्मी पुत्र शात्करनी ने पस्चिमिक शत्रफों की शक्ति को नश्ट करके पुन्ह अपने वंच की को शक्ति इस्थापित किया था. अब शात्करनी ने पुन्ह वापस से जोर समस्त भुभाग चीन लिया जिससे उसने पस्चिमिक शत्रफों को पराजित करके जीता था. सात्वान वंच के 27 वे शाषक यग्यश्री शात्करनी ने उज्जैनी के शत्रफों से कुछ भुभाग को पुन्ह अपने अधिकार करके अपनी वंच कीरती पुन्ह इस्थापि में ले लिया और अपना जो वंच है उसको कीरती को आगे बढ़ाने का प्रयाज इसने किया था. यग्यश्री ने कई प्रकार की मुद्राहें भी चलाईती दोस्तों, जिन में से कुछ पर जलपोत भी अंकित हैं, इससे प्रतीत होता है कि उसका सामराज समुद्र तक विस् नमुंद्र का जो क्षेत्र है वहां तक विक्सित है. इस वंच के सभी शाशक जो हैं हिंदु धर्म की अनुवाई माने जाते हैं, उन्होंने वैदिक यग्यों और समाज में वर्नाश्रम में वस्ता को प्रतिष्ठित किया. वर्नाश्रम ये हम पहले भी बात कर चुके हैं चार प्रकार के वर्न हुआ करते थे. क्यों प्रतिष्ठित किया तथा विदेशी यमनों और शकों के संगर्ष करते उन्होंने बहुत तता जैन भी हारों तथा उपक्ष्रय को भी प्रभूत अनुदान दिये. उनके शाशनकाल में वानीज तथा व्यापार क्रेशियम अन देने की प्रथा आरंब कीती. ध्यान रखिएगा कि उस समय में ब्राह्मनों को भूमी देने का एक नया कंसेप्ट शुरू हुआ जो इस वंच के द्वारा शुरू किया गया था. साहत्वान वंच राजाओं ने पस्टिमी दक्कन में अनेक चैत्यम विहार बनवाए जिसम मुख्य रूप से कारले का चैत्य जो है ना वो क्या है सू प्रसिद्ध है. 40 मेटर लंबा और 15 मेटर उचा ये चैत्य वास्तु का लाका अदुद क्या है? उधारन यहां पर मिलता है. अब हम इसके बाद में बात करते हैं एक नए वंच की जो की प्रसिद्ध है जिसका ना तक शाषन करते हैं उसका 275 इसवी में एक नए वंच की शुरुवात होती है दोस्तों और उस वंच का नाम क्या था? उसका नाम था गुप्त वंच जो है गुप्त डाइनस्टी जो है वो 275 इसवी में शुरू हो जाती है इस वंच का संस्थापक कौन था? तो ध्यान रख स्थापना की थी समुद्र गुप्त ने स्वयम को प्रयाग प्रशस्ती में श्री गुप्त का प्रपोत्र कहा है यह बात ध्यान दखेगा यह प्रशन भी पूचा गया है एक्जाम में कि समुद्र गुप्त ने स्वयम को प्रयाग प्रशस्ती प्रयाग प्रशस्ती जो है तो उस्तो वो हरीशेन ने लिखवाई थी हरीशेन तो वहाँ पर श्रीगुप्त का प्रपोत्र यहां पर कहा गया है श्रीगुप्त के बाद गटोतकच नाम का शाशक हुआ था श्रीगुप्त के बाद में जो शाशक बना उसका नाम क्या था गटोतकच उसकी उपादी क्या उसका पुत्र चंद्रगुप्त प्रथफ गुप्त वंत का शाशक हुआ, इसने महाराजा धीराज, तो सिर्फ महाराजा धीराज की उपादी धारन कर ली थी, उसने लिच्वी वन्षकी जो एक राजकुमारी थी इसका नाम था कुमार देवी, जि हां, इधान लखेंगा कु कि जाएब, तो जिसमें कीर्थी गुप्त वन्षकी बढ़ाई थी, उसका नाम था चंद्रगुप्त प्रथम, चंद्रगुप्त प्रथम ने किस से विवा किया था, लिच्वी प्रदेश की कुमार देवी से विवाह किया था, और इसने जो संब्द संवब्ठ लख संवब्द के ति 319 एच में इस ने संवब्ब्द चाया था, यहां तकस दो समझ में ऐपको आगे चलते हैं की सतवर चंधर उप्द्र अफ्द्र को अपना उत्र अधिकर्ण उसका अधर्ष दिग-वजय और और एकी करन था दिग विजय और एकी करन उसका आदर्श था और वह सामराजवाद में विश्वास रखता था उसके दरबारी कवी हरी शेण ने हाना मैंने अभी आपको एक नाम बताया था प्रयाग प्रशस्ती जो है वो किसने लिखवाई थी हरी शेण ने उसकी सैनिक सफल मताओं को वेवरण इर्ट इलापाद प्रशस्ती अभी लेग में किया है तो इस इल्फाद का जो नाम है ना हो प्राचीन समय में और अभी भी अब क्या हो प्रयाग राज हो चुका है तो प्रयाग प्रशस्ती इसको कहा जाता है तो प्रयाग प्रशस्ती को लिखने में महत्वपून अग यदि किसी का रोल है तो वो किसका है हरीशेन का रोल है तो ध्यान रखेगा यह किस ने लिखवाई थी हरीशेन ने लिखवाई थी यह अभी जीते ज्चेत्र को पांच समाहों में बाटा जा सकता है पूर्वी विंद्यक ज्चेत्र के आठविक राज्य पूर्वी दक्कन वदक्षिनी भारत के राज्य और शक एमंकुशान राज्य इलहबात प्रशास्ति के अनुसार वह कभी भी युद में हारा नहीं था दोस्तों पहली बात तो यह देहान अखना यहाँ पर एक शब्द आया है गंगा यमना दौआब के राजिए तो जहाँ पर दो नदियां आकर के मिलती है उसे दो आप शेतर कहा जाता है एक और इंपॉर्टेंट बात कि समुद्र गुप्त जो है न वो कभी भी युद में हारा नहीं था इसलिए समुद्र गुप्त को भारत का नेपोलियन भी कहा जाता है ये बात भी आप ध्यान रखिएगा अना तो एक भी युद्ध ये नहीं हारा था समुद्र गुप्त के पास एक शक्ति सहल ली नो सेना भी थी जिससे वह विदेशों से संबद सूधर कर सकता था समुद्र गुप्त ने अश्वमेद यगिभी किया उसके सिक्पों पर अश्वमेद पराक्रम लिखा मिलता है यह ललित का लाओ में भी निपून था उसे कवी राज भी कहा गया है वह संगीत में भी निपून था एक सिक्के पर उसकımızı आकरती वीना बजाते हुई दिखी गई है तो यह जो सिक्के थे उस पर क्या है कि वीना बजाते हुँ उसकी तस्वीर नजर आती है वो अच्छेन नजर आता है, इसे ही पता चलता है कि इसे संगीत का और खासतोर पर विर्णा का बहुत अच्छा क्या था? ज्यान था. विश्नू का भक्तिता परंतु दूसरों धर्मों का भी क्या करता था? सम्मान करता था. ऐसा माना जाता है कि ये जो समुद्रगुप्त है वो किसको सबसे जादा विश्णु जी हैं, उनको मानता था, और दूसरे जो धर्म है, उनका भी ये क्या करता था, बहुत आधरोर सतकार करता था, चंद्रगुप्त द्वीतिये की बात कर लेता हूँ, चंद्रगुप्त द्वीतिये कौन है, तो चंद्रगुप्त द्वीतिय ये समंद्र गुप्त का पुत्र था, उसका नाम देवराज तथा देव गुप्त भी मिलता है, यानि कहीं कहीं पर इसका नाम क्या मिलता है देवराज या देव गुप्त, उसने अपने सामराजी को विवा समंदो और विजयों के दोरा बढ़ाया तो उसने अपने पुत्री शाशक बन जाती है दोस्तों यहां पर मैं एक बात आपको बताना चाहूँगा कि आपने नाम सुना होगा कि भारत की प्रतम मुसलिम शाशी का कॉन दी तो उसमे एक दूँश नाम आता है रजिया सुल्तान का तो भारत के अंदर प्रतम अगर अगर शाशिका की बात आती है तो रजिया सुल्तान नाम आता है लेकिन रजिया सुल्तान से पहले अगर भारत के किसी क्षेत्र विशेश में किसी राज्य विशेश में किसी प्रदेश में यदी कोई महीला शाशिका बनती है तो सबसे पहला नाम जो आएगा ना वो यहां प प्रभावती का लेकिन प्रेशन आता है कि पहली मुस्लिम महिला शाशी का कौन थी तो वहाँ पर नाम किसका आता है रजिया सुल्तान का चंदरगुप्त दित्ये ने पस्चिम मालवा वा गुजरात को भी जीता उजयन को उसने अपने दृतिराजदानी बनाया था शक्विजय के पस्चार्थ उसने विक्रमा दीत्य की उपाधी धारन की थी दोस्तों ये इंपॉर्टन बात है कि चंदरगुप्त सेकेंड ने किसकी उपाधी धारन कर ली थी चंदरगुप्त सेकेंड ने विक्रमा दीत्य की उपाधी धारन की थी कुमार गुप्त महिंद्रा देती है, चंदर गुप्त देती है के बाद उसका पुत्र कुमार गुप्त शाशक बना, कुमार गुप्त को ही नालंदा विश्व विध्याले का संस्थापक माना जाता है, दोस्तों यहाँ पर ध्यान लखिएगा, नालंदा विश्व विध्याल ये बात आपको धिहान में रखना है के जी एन यू का इस संस्थापक मैना जाता है उसका राज्जी सौराष्ट से बंगाल तक फैला था अपने राज्जी के अंतिम दिनों में उसे पुष्यमित्र के विद्रोह का सामना करना पड़ा था इसकंद गुप्त इसकंद गुप्त ने यहाँ पर निर्मान करवाया था सुदर्शन जील का और बाद में इसका जीनोधार किसने करवाया तो नाम ध्यान रख लिजेगा इसकंद गुप्त ने इसका क्या करवाया जीनोधार करवाया यनि कि उसमें जो तूट-फूट हो गई यहाँ एक से इस बात का उलेख भी मिलता है कि सिहासन पर बैठ आ कि समय सकंद गुत्व ने मलेचों के रूप में कुख्यात हुनों को से जुजना पड़ा था और इसकंद गुपत गुंद्वन्ज ने अंदत हैं पर इसने कर दिया था। गुप्त वंच के सांस्कृतिक उपलब्धियों की अगर मैं बात करूँ तो भारत के सांस्कृतिक इत्यास में गुप्त वंच का बहुत मायत्वे गुप्त समराट वैदिक धर्म को मानने वाले थे समुंदरगुप्त अ कुमारगुपत प्रथम ने तो अश्मध्य के करवायाँ कि कुमारगुप्त ने नालंदा यूनिवरसेटी की स्थापना कर legal कि realistically कि समुंदर वाला आदमी और और युनिवर्सिटी वाले आदमी ने क्या करवाया अश्वमेद करवाया था गुप्त गुंश के अनतरगत उन्होंने बौध और जैन धर्म को भी प्रश्रे दिया चंद्रगुप्त दित्ये के समय चीनी यात्री फाहियान भारत आया था ये एक इंपोर्टेंट लाइन है दूसरी बात कि भारत में आने वाला सबसे पहला सबसे पहला चीनी यात्री अगर कोई था तो दोस्तों वह कौन था तो ध्यान रखेगा वह सबसे पहला आने वाला चीनी यात्री था फाहियान ये बात हमको समझ में आ गई सबसे पहला चीनी यात्री कौन था फाहियान दोस्तों वो चंद्र गुप्त द्वितिये जंद्रगुप्त द्वितिये के शाशंकार में भारत आये था यह दो important बाते हमको पता चलिए अब हम इसको याद कैसे रखेंगे वो देखेगा इसको याद ऐसे रखते हैं दोस्तों कि यह यहां ये लिखा मैंने चंद्र चंद्र का मतलब क्या है चंद्र गुप्त और यहां से मने लिया यान के समय में भारत आया था कौन यान और यान का मतलब कौन यान का मतलब वायान चंद्र कुप्टत से कि हमुए अब सफीर शुष भुब न आ minist क विभी शुष समराजभ lorsqu सुषचिप से अपराध्य कम होते थे और करभिय बहुत कम राजकाच की भाषब संस्कृत थी, अभिज्ञान शकुंतलम नामक नाटक था रगुवंच महाकावे के रचियता कालिदास, जी हाँ, आपने सुना होगा, तो कालिदास से संबन्धित एक प्रमुक पुस्तक, प्रमुक उनकी रचना, अभिज्ञान शकुंतलम और रगुव कौशकार कौन थे अमर सिंग थे ये सभी गुप्त काल से संबंदित हैं काली दास जो हैं जिन्होंने आभी ग्यान शकुंतलम की रचना की थी रगुवंचम की रचना की थी और भी बहुत सारी रचना इनकी प्रसिद्ध हैं और उसके अलाबा म्रच्च कटिकम नाम का एक बह बहुत बार पूचा जाता है मुद्रा राक्षष किसने विशागदर और कोशकार कौन थे अमर सिंग जो थे वो कोशकार थे ये सभी किससे संबंदित हैं तो ये सभी संबंदित हैं किससे ये सभी संबंदित हैं इस वंच से यानि कि गुप्त वंच से तो अभी अभी अप पड़ें, वापस एक बार रिवाइज करा रहा हूँ मैं आपको, कि भीया यह जो गुप्त वंच है न, इस गुप्त वंच की अगर मैं बात करूँ, तो इसमें सबसे पहला नाम हमने क्या पढ़ा, कालिधास्त, जो इसी वंच से संबंदित है, एक हमने क्या नाम पढ़ा, विशाख दत विशाख दत और एक नाम और जो आपको ध्यान में रखना है और वो क्या था अमर सिंग्ग तो यह जो प्रमुख लोग हैं वो इस समय में हुआ करते थे किस समय में वो यह सभी गुप्त वंच के अंतरगत आते हैं रामाण महाजभारत अथा मनु सहीता अपने वर्थमान रूप क्या प्राचीन नाम आप बोल सकते है या एक्ट्츠 यह बात आपको ध्यान में रखना है is गुप्तका ने भी बात आपको ध्यांदिक वाराममीर क्या गुप्त ने भी गणित था जोतिर विज्ञान के विकास में बहुत बड़ा योगदान दिया उसके अलावा और प्रमुक्विक्ति कौन एक तो आर्य भट एक वारामिहिर और एक ब्रह्म गुप्त कौन कौन दोस्तों एक आपको और नाम ध्यान रखना है आर्य भट का एक आ यहां ऐसे कहा जाता है यह जो अर्बो के मादियम से यूरोप तक पहुंच गया था उस काल की वास्तुकला चित्रकला धातुकला के प्रमान जहांसी और कानपूर के अफ्षेशों और जंता के कुछ गफाओं दिलने मस्तित लोहस्तमन नालंदा मैं असी फूट उची बुद्ध की तामे की मूर्ती और सुल्तान गज इस्तित साड़े साथ फूट उची बुद्ध की प्रतीमा से मिलते हैं इस गुप्त काल में बहुत सारे आपको वास्तु कला के उधारन मिलेंगे जिसमें जैसे यहाँ पर लिखावा है कि धातु कला के जासी और कानपूर में बहुत सारे उधारन मिलते हैं अजन्ता में मिलते हैं उसके अलावा आपको दिल्ले में मिलते हैं नालंदा में बुद्ध की बहुत अच्छी मूर्ती बहुत बड़ी मूर्ती सुल्तान गन जिसते साड़े साथுट उंची गुद्धी की तामेगी मूर्थी जो है यहाँ पर मिलती है यह वास्तु कला के बहुत सारे उधारण यहाँ पर मिल जाते हैं गुप्तिकालीन समाज के अगर बात करें दोस्तों समाज में ब्राह्मनों का स्थान सबसे ऊचा माना जाता है उनके करतावे माने जाते थे अध्यान, अध्यापन, यग्युर्दान, छत्रियों का करतावे राश्ट की रक्षा, वैशे का कार, व्यापार और वानेज्जे, तदा शुद्र सेवा प्रदाता के रूप में माने जाते थे गुप्तकाल में जातियों के विशे में वैवसाय का बंधन शीतिल होने लगा था फिर भी वर्नों का आधार गोण और कर्म नहों कर जन में ही था इस्तरियों का समाज में महत्पुनस्तान था धार्मिकरतियों में पती के साथ पतने के उपसे थी अनिवारी थी जैसे कि कोई यग्य होना है अनुष्ठान होना है या फिर कोई हवन होना है तो वहाँ पर केवल और केवल पुरुष नहीं बलकि उसके साथ में जो उसकी सहव जीवन संगीनी है उसका होना भी उसमें बहुत ज़्यादा जरूरी उस समय में माना जाता था इस तरी सिक्षा का प्रचलेन भी था परदा प्रथा नहीं थी दोस्तों उस समय आठ प्रकार के विवाहों का प्रचलेन भी था अलगलग प्रकार के स्वेंबर प्रथा भी विद्यमान थी विष्रियों के लिए बहुत सम्मानजनक विषय हुआ करता था, गुंगट की प्रथा उस समय में नहीं हुआ करती थी, और स्वयमवर, आपने नाम सुना होगा, जिसमें महिला जो है, जो बाली का है, जो राजकुमारी है, वो स्वयम अपने लिए वर जो है, जुन सकती थी, बहुत सारी स्वतंदरता हैं, उस समय उनको मिली हुई थी, अगर मानलो विबा हो जाता है, और यदि पुतर नहीं होता, तो पती के बाद में, जो संपत्ती होती है, उस पर सबसे पहला अधिकार किसका माना जाता था, सबसे पहला अधिकार उसकी पतनी का ही माना जाता था दोस्तों, अब बात करते हैं वर्धन वंच की, पुष्य भूती वंच भी से कहा जाता है, छटी शताबदी इश्वी में दिल्ली के निकट थानेश्वर में पुष्य भूती जो शीव का उपासक था, इस वंच का प्रारंब हुआ, इस वंच में तीन राज़े हुए, मुख् हर्ष वर्धन का नाम आपने सुना ओगा, यही इसमें सबसदा प्रमुख है, लेकिन सबसे पहली बात की हम वर्धन वंच की यहां पर बात कर रहे हैं दोस्तों, तो वर्धन वंच का संस्तापक कौन था? तो क्या नाम? पुष्य भूती, पुष्य भूती के नाम से ही इसक जो किया दिया गया वद्ध कर दिया गया तो सो क्या हुआ कि पुश्यबुती था पुश्यबुती ने श्त् bullied कि इस्थाबना करी उसके बाद में प्रभाकरन वर्दन के बाद उसका पुत्र था जिसका नाम किया था राज्य वर्दन राज्य वर्दन जेश्ट पुत्र था इसलिए उसको शाशक बनाया गया बाद में शशांक ने क्या कर दिया उसकी हत्या कर दी थी शशांक द्वारा उसकी हत्या करने के बाद में उसके ब अन्त्यों के साथ ही पुशिबूती वन्च का क्या हो गया अंध हर्शवर्दन इस वन्च को बहुत अच्छी तरीके से संभाला बहुत अच्छी तरीके से आगे बढ़ाया पर नी संथान होने के वज़े से यहीं पर समाप्त हो गया जिस समय हर्ष सिहासन पर बैठा था ना राजी की इस्तिति बहुत मुश्किल थी गौड जिसे हमने भी पड़ा गौड के राजा शशांक ने उसके बड़े भाई का क्या कर दी थी उसकी जो छोटी बहन थी जिसका नाम था राजशरी उसकी प्राणों के रक्षा के लिए भी अज्यात स्थान पर चली गई थी हर्ष वर्दन ने शीगरी अपनी बहन को ढूड निकाला और काम रूप के राजा भासकर वर्मा संदी करके शशांक के विरुदेक बड़ी से ना भेज दी दोस्तों क्या हुआ कि जब हर्ष वर्दन गदी पर वैठा था उस समय में वहां की इस्तिति बहुत अच्छी नहीं थी उसका जो भाई था उसकी म्रत्य हो चुकी थी और जो उसकी बहन थी वो अग्यात वास के लिए जली गई थी बहुत कठिनाई के साथ में उसने अपने परिवार को संभाला और परिवार के साथ साथ अपने राज्जी को भी संभाला अपनी जो बहन थी उसको ढूंड लिया और बाद में राजा भासकर जो वर्मा थे उनके साथ में इसने संदी कर लिए और शशांग के विरुद्ध में क्या कर दी सेना भेज दी यानि कि युद्ध की खोशना कर दी यह दिपि दक्षण में उसकी सेनाओं को लगबग चसो बीस इसवी में चालो के राजा पुलकेशिन दृतिन न भासको युद्ध माहराजा धिराज की उपाधी इसने धारनई की थी वह शिवी और वह शिव और सूरी की उपासना करता था बाद में इसका जुखाओं महलियान बोहत भाद हो आधी हुगि आ प्रति पांच वर्ष प्रयाग में गंगा और यमुना के संगम पर महुत्सव खरके के दान आधी कर देता था यह ते गा जाता है की पांच वर्ष जो है ना प्रतिक पांच वर्ष में करता है यह ना गंगा और यमुना के संगम पर महुसाओ करके दान देने का काम करता था यह अपनी सारी संपत्ती दान कर देया करता था और ऐसे कहते हैं कि बाद में केवल जो वस्त्र बस्ते थे वो वस्त्र वगेरा भी दान करके और बाद में अपनी बहन से दान के रूप में वस्त टो चीनियात्री हैनसांग एक सममें आया हर्षवर्दन के समय में इसको याद के से रखेंगे हा हो क यानि एच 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 का मतलब हर्श वर्दन और एच का मतलब हैं तोस्तों इस कहानी में मुख्य रूप से तीन जो विदेशी यात्री आए हैं भारत वो आपको ज्यान में रखने हैं वो कौन-कौन से एक बार में वापस उस पर चर्चा कर लेता हूं थोड़ी सी एक दोस्तो समय में नाओ तो आप इसको ऐसे बार में याद के या ऐद खने डी स्टे कुंति की हर्ष वर्दन के समय में कौन आया तो हर्ष 같아 के समय में हैं यह भरत आया था ठीक है दोस्तों तो आप इसको ऐसे याद कर लीजिए एम एम एफ सी एच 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 चीक है तो दोस्तों यहां तक आप लोगों को उमीद है समझ में आया होगा इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा काफी प्रयास मैंने किया है कि मैं आप लोगों को ट्रिक्स और बहुत आसान शब्दों में इन सभी चीजों को याद करवा पाऊं आज के लिए फिलाल इतना ही जैहिन जैभारत